प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं वार्षिक परीक्षा पेपर 2022 कक्षा 9वीं सामाजिक विज्ञान विषय का। तो वीडियो में आगे बढ़े प्यारे विद्यार्थियों, इससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे कि प्यारे विद्यार्थियों आप सभी को हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। तो चलिए प्यारे विद्यार्थियों, बिना किसी देरी के देखते और समझते हैं कि आपका वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा 9वीं सामाजिक विज्ञान विषय का पेपर कैसा होने वाला है, कितने क्वेश्चन इसमें से दोस्तों आपसे पूछे जाएंगे, सब कुछ दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। तो इसलिए लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको पूरा क्वेश्चन पेपर आसानी से समझ में आ सके। तो दोस्तों आप यहाँ से देख पा रहे हो, यहाँ पर स्पष्ट लिखा है कक्षा 9वीं परीक्षा 2021-22 और यहाँ पर आप देख सकते हो सोशल साइंस विषय का आपका क्वेश्चन पेपर होने वाला है। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कुल 23 क्वेश्चन आपसे इसमें से पूछे जाएंगे और कुल 80 नंबर का आपका क्वेश्चन पेपर ये होने वाला है। तो अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि प्यारे विद्यार्थियों आप सभी को हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। तो प्यारे विद्यार्थियों बढ़ते हैं आगे, देखते हैं और समझते हैं कि आपका वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा 9वीं सामाजिक विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर कैसा आएगा, कितने सारे क्वेश्चन इसमें से दोस्तों आपसे परीक्षा में पूछे जाएंगे। मेरे द्वारा आज दोस्तों आप सभी को पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर हल सहित बताया जाएगा, तो इसलिए लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको पूरा क्वेश्चन पेपर आसानी से समझ में आ सके। तो चलिए प्यारे विद्यार्थियों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और समझते हैं कि आपका वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा 9वीं सामाजिक विज्ञान विषय का क्वेश्चन पेपर आपका परीक्षाओं में कैसा देखने को मिलने वाला है। तो पूरी तरह से आप दोस्तों यहाँ से देख सकते हो, इस प्रकार का क्वेश्चन पेपर आपका परीक्षाओं का होने वाला है। आपका फ्रंट पेज कुछ इस प्रकार का होगा और आप यहाँ से देख भी लें। यदि दोस्तों आपके पास में seven, seven two zero seven B number का सेट आता है तो ही दोस्तों आपको ये क्वेश्चन पेपर पूरा देखने को मिलेगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको पूरा क्वेश्चन पेपर आसानी से समझ में आ सके। दोस्तों आप यहाँ से देख पा रहे हो, यहाँ से सर्वप्रथम आपसे सही विकल्प का चयन करने को पूछा जाएगा। सही विकल्प आपसे दोस्तों 6 नंबर में पूछे जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं और समझ लेते हैं कि कौन-कौन सा सही विकल्प है जो कि दोस्तों आपसे यहाँ से पूछे जाएंगे। मेरे द्वारा दोस्तों पूरा क्वेश्चन पेपर यहाँ पर आपको समझाया जाएगा। तो देखिएगा, पहला सही विकल्प आप यहाँ से देख सकते हो, क्या लिखा है, निम्नलिखित में से किस दार्शनिक ने पूरी सभा द्वारा मतदान की मांग रखी जिसमें प्रत्येक सदस्य को एक मत देने का अधिकार होना चाहिए। तो देखिएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है इसका राइट आंसर बी वाला हो जाएगा, यानी कि किसने रखी थी मांग? रूसो ने। रूसो के ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर आप देख पा रहे हो क्या लिखा है दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर लिखा है, फ्रांसीसी क्रांति के पीछे किस वर्ग का हाथ था? आपको ये बताना दोस्तों कि फ्रांसीसी क्रांति के पीछे किस वर्ग का हाथ था। तो देखिएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका क्या आ जाएगा, इसका राइट आंसर आ जाएगा सी, मध्यम वर्ग का हाथ था। फ्रांसीसी क्रांति के पीछे किसका हाथ था? मध्यम वर्ग का। और उसी के अलावा आप यहाँ पे देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ से पूछा गया है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक अधिकार नहीं है? स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, शैक्षणिक समानता का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो क्वेश्चन नंबर तीन जो दिया गया है दोस्तों इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, शैक्षणिक समानता का अधिकार। तो ये अधिकार नहीं है। तो दो देखिएगा दोस्तों इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप यहाँ से देख पा रहे हो, क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पे दिया गया है, चीन में विश्व इतिहास का अब तक का सबसे ज्ञात भयावह काल कब पड़ा था? सबसे बड़ा अकाल कब पड़ा था चीन में, ये आपको बताना दोस्तों। यहाँ पर ये क्वेश्चन दिए गए हैं तो इनके उत्तर क्या हो जाएंगे दोस्तों, आप यहाँ से देख पा रहे हो। तो क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर आपका फर्स्ट वाला ही हो जाएगा, उन्नीस सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ इकसठ के दौरान ऐसा अकाल पड़ा था। तो इसके ऊपर दोस्तों आपको चिन्ह लगा लेना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख पा रहे हो, अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है, दिन और रात की अवधि का अक्षांश पर प्रभाव किस ओर चलने पर पड़ता है? तो देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच जो दिया गया है इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, दक्षिण से उत्तर की ओर। और इसी के अलावा अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख पा रहे हो, क्वेश्चन नंबर छः यहाँ पर दिया गया है, निम्न में से कौन सा राज्य कर्क रेखा पर स्थित नहीं है? इनमें से आपको ऐसे राज्य का नाम बताना है जो कर्क रेखा पर स्थित नहीं है। दोस्तों गुजरात भी है, राजस्थान भी है, छत्तीसगढ़ भी है, बस ओडिशा जो राज्य है दोस्तों ये कर्क रेखा पर स्थापित नहीं है। तो इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। दोस्तों इसी के साथ में क्वेश्चन नंबर छः समझ लेने के बाद में अब बारी आती है क्वेश्चन नंबर दो की, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बताया गया है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ से आपसे रिक्त स्थान पूर्ति पूछी जाएगी और ये दोस्तों आपसे एक गुणा सात नंबर में पूछी जाएगी। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं और समझ लेते हैं कि आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति किस प्रकार से पूरी कर लेनी है। तो पहला रिक्त स्थान दिया गया है, आप यहाँ से देख पा रहे हो, पादरी वर्ग का काम था। पादरी वर्ग का काम क्या था दोस्तों? इनका काम था चर्च के विशेष कार्यों को करना। तो यहाँ पे आपको लिख लेना है चर्च के विशेष कार्यों को करना, चर्च के विशेष कार्यों को करना, ये पादरी वर्ग का कार्य था, चर्च के विशेष कार्यों को करना।
तो ये हो जाएगा दोस्तों। अब इसी के अलावा अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। रूस की संसद का नाम था, रूस की संसद का नाम क्या था दोस्तों, ये आपको बताना। तो देखिएगा रूस की संसद का नाम था ड्यूमा। ड्यूमा आपको लिख लेना है। ये दोस्तों रूस की संसद का नाम था। इसी के अलावा अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख पा रहे हो, क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है, हिटलर का जन्म में हुआ था। हिटलर का जन्म कब हुआ था ये आपको बताना है। तो देखिएगा दोस्तों हिटलर का जन्म अठारह सौ नेवासी में हुआ था, ये आपको लिख लेना है। तो ये आपको लिख लेना है। इसी के अलावा अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है, घुमंतु खेती को नाम से जाना जाता है। घुमंकी घुमंतु खेती को किस नाम से जाना जाता है? तो घुमंतु खेती को दोस्तों झूमिंग खेती के नाम से जाना जाता है। झूमिंग आपको यहाँ पर लिख लेना है। इसी के अलावा अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख पा रहे हो, रबी की फसल ऋतु में बोई जाती है। रबी की फसल किस ऋतु में बोई जाती है ये आपको बताना है। तो देखिएगा दोस्तों रबी की जो फसल होती है ये शरद ऋतु में बोई जाती है, तो आपको यहाँ पे लिख लेना है शरद। रबी की फसल जो होती है शरद ऋतु में बोई जाती है, इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है, तो देखिएगा क्या लिखा है, आपको यहाँ पे शरद लिख लेना या शीत ऋतु भी आप लिख सकते हो, शीत भी आप लिख सकते हो यहाँ पर। अगला आप यहाँ पे देख पा रहे हो, पश्चिम राजस्थान में ऊँट का मेला लगता है। पश्चिमी राजस्थान में ऊँट का मेला कहाँ पर लगता है दोस्तों? तो ये लगता है पुष्कर में। पुष्कर में दोस्तों ऊँट का सबसे बेला बड़ा मेला लगाया जाता है, तो पुष्कर इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा सातवां क्वेश्चन दिया गया है, लोकसभा में कुल सीटें हैं। तो लोकसभा में कुल दोस्तों पाँच सौ तिरतालीस सीटें हैं। पाँच सौ तिरतालीस सीटों के ऊपर आपको इस प्रकार से यहाँ पे आपको ये लिख लेना है। इसी के अलावा दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हो, तो देखिएगा सही जोड़ी बनाइए। सही जोड़ी आप यहाँ से देख पा रहे हो, सही जोड़ी दोस्तों आपसे छः नंबर में पूछी जाएगी। तो चलिएगा जल्दी से हम सही जोड़ी का मिलान भी देख लेते हैं कि किस प्रकार से आपको सही जोड़ी का मिलान कर लेना है। तो चलिए देखते हैं और समझते हैं कि आपको दोस्तों सही जोड़ी का मिलान किस प्रकार से कर लेना चाहिए। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ से आप देख पा रहे हो ये पूरी की पूरी सही जोड़ी आपकी दी गई है। अब इसका हमें मिलान करना है, तो चलिए इसका मिलान करके हम देख लेते हैं। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ से आप देख पा रहे हो पहली वाली जो सही जोड़ी दी गई है इसका मिलान आपको बी से कर लेना है अरुणाचल प्रदेश से। दूसरी जो दी गई है उसका मिलान दोस्तों आपसे ए से कर लेना है उत्तराखंड से। तीसरी जो दी गई है उत्पादन के कारक, तो तीसरी जो सही जोड़ी है दोस्तों इसका जोड़ी का मिलान दोस्तों आपको एफ से कर लेना है। उत्पादन के कारक भूमि, पूंजी, श्रम, संगठन, साहसी हो जाएंगे। इसके अलावा आपका चौथे नंबर की जो सही जोड़ी दी गई है इसका मिलान दोस्तों आपको डी नंबर से कर लेना है। प्रधानमंत्री रोजगार योजना एक दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे से लागू हुई थी। तो इसके ऊपर दोस्तों आपको चिन्ह लगा लेना है या आपको जोड़ी ही आमने सामने मिला लेनी, पर मेरे हिसाब से जैसे मैं मिला रहा हूँ ऐसे नहीं, आपको आमने सामने लिख के आना है। और इसके अलावा ग्राम समृद्धि योजना ये कब चलाई गई थी, तो क्वेश्चन नंबर पाँच जो दिया गया है इसका राइट आंसर ये हो जाएगा मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे में। अन्नपूर्णा योजना ये दोस्तों 2000 में चलाई गई थी, एक अप्रैल 2000 से चलाई गई थी ये। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको सारे चिन्ह लगा लेने हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों आप इस जगह से देख पा रहे हो, यहाँ से आपसे क्वेश्चन नंबर चार में एक वाक्य या एक शब्द में उत्तर पूछे जाएंगे और ये आपसे सात पूछे जाएंगे, कुल सात ये आपसे पूछे जाएंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और समझते हैं कि दोस्तों आपको एक वाक्य या एक शब्द में उत्तर के उत्तर किस प्रकार से लिखने हैं। तो यहाँ से दोस्तों आप देख पा रहे हो मतदाता सूची वोटर लिस्ट किसे कहते हैं। तो वोटर लिस्ट किसे कहते हैं दोस्तों, तो मतदान करने वाले लोगों की सूची को वोटर लिस्ट कहते हैं। तो यहाँ से आपको लिख लेना है मतदान करने वाले लोगों की सूची को वोटर लिस्ट कहते हैं। इसी के अलावा अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिया गया है, किस नेता ने गरीबी हटाओ का नारा दिया। तो क्वेश्चन नंबर दो जो दिया गया है इस जगह पे आपको लिख लेना है इंदिरा गांधी। किसने दिया था दोस्तों, इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। इसी के अलावा अगला क्वेश्चन आप यहाँ से देख पा रहे हो, मध्यावधि चुनाव किसे कहते हैं। मध्यावधि चुनाव किसे कहा जाता है दोस्तों, तो देखिएगा इसका राइट आंसर कुछ इस प्रकार से आपको लिख लेना है। देखिएगा क्या लिखना है आपको, मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ, आप इसको नोट कर लीजिएगा। निश्चित समय से पूर्व होने वाले चुनावों को मध्यावधि चुनाव कहते हैं। क्या लिख लेना है इसकी जगह पर आपको, निश्चित समय से पूर्व होने वाले चुनाव को मध्यावधि चुनाव कहते हैं। और अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिया गया है, बिहार का शोक नदी को कहते हैं। बिहार का शोक किस नदी को कहते हैं दोस्तों, तो इस जगह से आपको लिख लेना कोसी नदी को। बिहार का शोक कौन सी नदी कहलाती है, कोसी। तो इस जगह पे आपको लिख लेना बिहार का शोक कौन सी नदी है, कोसी नदी को कहते हैं। इसी के अलावा अगला क्वेश्चन आप यहाँ से देख पा रहे हो, हिमालय से निकलने वाली दो प्रमुख नदियों के नाम। हिमालय से निकलने वाली दो प्रमुख नदियाँ कौन-कौन सी है, तो देखिएगा दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा गंगा और सिंधु। तो यहाँ पे आपको गंगा लिख लेना है और आगे आपको सिंधु लिख लेना है। ये दोनों जो नदियाँ है दोस्तों हिमालय से निकलने वाली नदियाँ है। इसी के अलावा अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिया गया है, वर्ष 2011-12 में भारत में निर्धनता अनुपात कितना था। जी हाँ दोस्तों, आपको ये बताना है कि वर्ष 2011-12 में निर्धनता अनुपात कितना था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका 22%। तो ये आपको दोस्तों यहाँ से लिख लेना है। इसी के अलावा अगला क्वेश्चन आप यहाँ से देख पा रहे हो, तो देखिएगा यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, भारत के किन राज्यों में निर्धनता अनुपात राष्ट्रीय अनुपात से ज़्यादा है।
तो देखिएगा दोस्तों ऐसे राज्य कौन-कौन से हैं, तो ये राज्य है दोस्तों, एक तो बिहार है, बिहार लिख लेना है, और बिहार के बाद में दोस्तों आपको उड़ीसा लिख लेना है, उड़ीसा, उड़ीसा के बाद में आपको अगला लिखना है असम, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। तो इन राज्यों में दोस्तों राष्ट्रीय अनुपात से भी ज़्यादा निर्धनता अनुपात है। तो ये राज्य जो बताए गए हैं ये इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो आगे आप यहाँ पे देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे सत्य असत्य पूछे जाएंगे, जो कि दोस्तों छः आपसे पूछे जाएंगे। यहाँ से आपको सत्य असत्य को चिन्ह लगा लेना है और इनको नोट भी कर लेना है। तो देखिएगा पहला यहाँ पे आपको दिया गया है सिक्किम सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है। तो ये वाला सत्य है या असत्य दोस्तों ये आपको बताना है। तो देखिएगा दोस्तों ये वाला जो क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है ये आपका पूरी तरह से सत्य हो जाएगा, ये आपका सत्य है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है भारत की जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का 50% है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच दो जो दिया गया है ये पूरी तरह से आपका असत्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है रूस के शासकों को जार कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर तीन जो दिया गया है ये आपका सही हो जाएगा। इसके अलावा चौथा क्वेश्चन आप देख सकते हो रूस की आर्थिक नीति कार्ल मार्क्स के प्रारंभ ने की थी। तो क्वेश्चन नंबर चार जो दिया गया है दोस्तों ये भी आपका पूरी तरह से आपका असत्य हो जाएगा, इसके ऊपर आपको असत्य का चिन्ह लगा लेना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया है भारत में प्रत्येक राज्य में निर्धन लोगों का अनुपात एक समान नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच जो दिया गया है ये पूरी तरह से आपका सत्य हो जाएगा। और उसी के अलावा क्वेश्चन नंबर छः यहाँ पे आपको देख पा रहे हो तो क्वेश्चन नंबर छः आपका पूरी तरह से असत्य हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप सभी को सत्य असत्य लगा लेने हैं। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पर मेरे द्वारा आप सभी को पूरा क्वेश्चन पेपर यहाँ पर समझा दिया गया है। आपको दोस्तों परीक्षाओं में इसी प्रकार का क्वेश्चन पेपर पूरा मिल सकता है, जैसा कि दोस्तों मेरे द्वारा यहाँ पर आप सबको बताया गया है। इसी के साथ में दोस्तों आप सबको मैं वार्षिक परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। अगर आपके पास में दोस्तों ये वाला सेट पेपर आता है तो पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर दोस्तों आपको यही देखने को मिलेगा, जैसा कि क्वेश्चन पेपर दोस्तों मेरे द्वारा यहाँ पर आपको बताया गया है। इसी के साथ में दोस्तों आप सबको मैं वार्षिक परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं और इस वीडियो से विदा लेता हूं। नमस्कार।